Hello guys, welcome to our next video. आज का हमारा जो टॉपिक है वो है bill of supply. ठीक है जी, हमने लास्ट वीडियो में कंपोजिशन स्कीम के बारे में कुछ पढ़ा था और हमने ये पढ़ा था कि कंपोजिशन जिसकी स्कीम जिसने ली होती है वो कभी भी इनवॉइस इशू नहीं करता, वो bill of supply issue करता है। तो अब हमने देखना है कि bill of supply क्या होता है और इसका what are its content और इसका कंटेंट क्या होता है। ठीक है जी, तो पहले हम देखते हैं bill of supply का मतलब। ठीक है, a taxable person opting for the composition scheme levy has to issue a bill of supply. जो भी टैक्सेबल पर्सन कंपोजिशन स्कीम के अंदर आता है वो bill of supply issue करता है। ठीक है जी, as he is not eligible to issue a taxable invoice. वो टैक्सेबल इनवॉइस मतलब बिल इशू करने के लिए एलिजिबल नहीं होता, उसको सिर्फ bill of supply issue करने की ही परमिशन होती है क्योंकि वो कंपोजिशन स्कीम के अंडर आता है इसलिए। ठीक है जी, then for supplier of goods. ठीक है, जब वो कोई गुड्स की सप्लाई कर रहा है, ठीक है, he has to mention the word composition taxable person. ठीक है जी, उसको जब भी वो कोई सप्लाई करेगा गुड्स की, उसका एक जो bill of supply बनाएगा उसके ऊपर वो खुद को मेंशन करेगा ये वर्ड्स कि वो एक कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन है और वो not eligible to collect tax on supply, और वो भी ये भी लिखेगा कि वो एलिजिबल नहीं है कि वो किसी भी सप्लाई के ऊपर आपसे टैक्स कलेक्ट कर सकता है। ठीक है जी, क्योंकि पहली बात तो वो आपको bill of supply issue कर रहा है, हमें भी पता चल ही जाएगा कि वो कंपोजिशन स्कीम के अंदर आता है क्योंकि वही बंदा bill of supply issue करता है। ठीक है, तो हम टैक्स पे नहीं करेंगे और वो कलेक्ट भी नहीं, नहीं करेगा। ठीक है जी, देखो लिख रखा है composition taxable person not eligible to collect tax on supplies, और वो उसको किस कहाँ पे लिखेगा, at top, at the top of every bill of supply. जो भी वो bill of supply जितने भी इशू करेगा उन सब के ऊपर लिखेगा कि वो कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन है और वो एलिजिबल नहीं है कि वो किसी भी सप्लाई पे टैक्स कलेक्ट करेगा। ठीक है जी, सेकंड है फॉर सप्लायर ऑफ सर्विसेज, अगर वो किसी सर्विसेज का सप्लायर है, he has to mention taxable person paying tax under notification. उसको भी मेंशन करना पड़ेगा कि वो एक टैक्सेबल पर्सन है जो कि टैक्स पे करता है under notification number two, but इसमें भी वो not eligible to collect tax on suppliers, इसमें भी वो एलिजिबल नहीं है कि वो टैक्स को कलेक्ट कर सके। ठीक है जी, अब हमने देखना है कि bill of supply जो होता है, bill of supply उसके अंदर क्या क्या लिखते हैं, मतलब कंटेंट क्या होता है, किसके बारे में इंफॉर्मेशन होती है, कैसी होती है, डिटेल्स कितनी लिखती हैं। ठीक है जी, पहले name, address and GSTN of supplier, जो सप्लाई कर रहा है उसका नाम, एड्रेस, उसका जीएसटी नंबर। ठीक है, Then a consecutive serial number, जैसे हमारे बिल के सीरियल नंबर होते हैं वैसे ही bill of supply के भी होते हैं, ठीक है जी। ये कैसे हो सकते हैं, वन या मल्टीपल सीरीज या अल्फ़ाबेट्स में या न्यूमेरल में या स्पेशल करेक्टर्स में या हाइफन या डैश स्लैश, किसी भी चीज़ में हो सकते हैं। ये डिपेंड करता है, हर किसी ने अपने अलग अलग रखे होते हैं, ठीक है जी। Respectively and their combination thereof unique for a financial year, और यूनिक होता है इनका हर साल। जैसे एक बिल बुक होती है ना, ईयर के लिए एक बनाई जाती है कि इतने बिल बुक है, इसमें हमने सप्लाई करेंगे, जो बिल उसी में काटेंगे, ठीक है जी। उसके बाद डेट उस बिल के ऊपर डालते हैं, जो bill of supply issue करते हैं, जिस दिन इशू करते हैं उस दिन की डेट डालते हैं। Then name, address and GST UIN if registered of the recipient. Then उसका जो रेसिपिएंट है, जो गुड्स रिसीव कर रहा है, उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन, अगर वो रजिस्टर्ड है तो, अगर तो वो रजिस्टर्ड नहीं है तो उसके पास जीएसटी नंबर तो नहीं होएगा, नेम एड्रेस मिल जाएगा, जीएसटी नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है जी। Then HSN code of goods accounting code of services, एक ना गुड्स के ऊपर हर गुड्स का ईच कोड होता है, एचएसएन कोड बोलते हैं उसको। मेरे को एक कोड पता है जो मैंने I think आपको पहले भी बताया है, मेडिसिन्स का जो एचएसएन कोड होता है ना मेडिसिन्स का, वो होता है 3004। मुझे सिर्फ एक ही पता है, ज़्यादा नॉलेज नहीं है इसके बारे में। और भी एचएसएन कोड होते हैं, हर प्रोडक्ट के अलग-अलग होते हैं, जैसे 3003 भी होता है, 3002 भी होता है, काफ़ी सारे एचएसएन कोड होते हैं, प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग होते हैं, ठीक है जी। देन उस bill of supply में और क्या होएगा, डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स और सर्विसेज और वो जो गुड्स बेच रहा है उसकी डिस्क्रिप्शन, ठीक है जी। Then value of supply of goods, जो वैल्यू, जिस वैल्यू पे वो गुड्स को सप्लाई कर रहा है, गुड्स और सर्विसेज और both, taking into account discount, कितना डिस्काउंट दे रहा है, और अमेंडमेंट इफ एनी, अगर और कुछ भी दे रहा है, जैसे कोई भी बेनिफिट दे रहा है उसको, तो सब कुछ उस bill of supply में शो करेगा। देन लास्ट में उसके सिग्नेचर और digital signature of the supplier और his authorise representative, तो लास्ट में उसके सिग्नेचर होएंगे, ठीक है जी। ये bill of supply का छोटा सा टॉपिक था जो मैंने आपको यहाँ से क्लियर करवाया है, और इसको याद रखना है, कंपोजिशन स्कीम जिसने ली होती है सिर्फ वही इशू करता है, ठीक है। और इसके ऊपर वो कभी भी किसी से टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकता अगर वो कोई सप्लायर है तो, ठीक है जी। तो नेक्स्ट टॉपिक हम करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.